Hello everyone, I am Sonam, welcome back to my YouTube channel APNA VIDYALAY। आज के इस video
बताएंगे solid state का very very most important numerical जो आपके class 12 chemistry part first का है। तो यहाँ पे देखिए वेरी वेरी मोस्ट इम्पॉर्टेंट दो numerical जो कि बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और ये आपके board exam में 4 नंबर के आते हैं। तो आप लोग इस video को बिल्कुल ध्यान से समझिएगा। इससे पहले भी हमने thos avastha के कई इंपॉर्टेंट numerical बता चुके हैं। अगर आप नहीं देखे तो हमारे चैनल पे APNA VIDYALAY YouTube channel पे जाकर देख सकते हैं। और कई इंपॉर्टेंट topic board exam से रिलेटेड, क्योंकि हम class 12 के आल सब्जेक्ट के स्टडी कराते हैं, ठीक है। तो आप लोग जो भी topic आप लोगों को नेसेसरी है वो आप लोग हमारे APNA VIDYALAY YouTube channel से देख सकते हैं। तो इस video को बिना स्किप किए लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि इस video में हम आपको अपना व्हाट्सअप नंबर देंगे जिससे आप ऐड होकर अपने पढ़ाई से रिलेटेड कोई भी topic को पूछ सकते हैं, ठीक है। और video को बिना स्किप किए देखिएगा, क्योंकि हमने आप सभी लोगों के कमेंट भी आते हैं कि मैम अभी तक मैम आप अपना नंबर नहीं दी, ठीक है। तो आप लोग video को स्किप करके मत देखिए, क्योंकि हम इस video में ज़रूर अपना नंबर देते हैं। अगर आप video स्किप करके देखेंगे तो आपको वो नंबर नहीं मिल पाएगा, क्योंकि हमने डिस्प्ले पर कहीं भी आपको शो हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए हम आज के इस video में हम पढ़ने वाले हैं thos avastha के इम्पॉर्टेंट numerical. तो numerical क्या है, किस तरह हल करेंगे, कैसे, अगर आपको numerical नहीं आता है फिर भी सब कुछ इस video में आप लोग सीख जाओगे। तो यहाँ पे देखिए thos avastha के numerical को आप लोग बहुत ही ध्यान से समझिएगा, क्योंकि आप सभी लोगों के स्टूडेंट के कमेंट आते हैं कि मैम हमें thos avastha के जो numerical है वो समझ में नहीं आते, ठीक है। तो देखिए समझाने की भी तरीकाएँ होनी चाहिए। तो यहाँ पे देखिए जो क्वेश्चन रहा वो है एक घनी संरचना वाला यौगिक, ठीक है, एक घनी संरचना वाला यौगिक ए तथा बी है, तत्वों से बना है, ए तथा बी तत्वों से बना है। इसमें ए परमाणु घन के कोनों पर, जो ए परमाणु है वो कहाँ स्थित है, घन के कोनों पर है, तथा बी परमाणु फलक केंद्र पर स्थित है। जो बी परमाणु है वो कहाँ स्थित है, फलक पे स्थित है, ठीक है। यौगिक का सूत्र ज्ञात कीजिए, मीन्स कि यौगिक का सूत्र ज्ञात कीजिए। तो वो घन के कोनों पर स्थित है, ठीक है, कोणों पर स्थित है, और बी फलक पर के केंद्र पर स्थित है। किस तरह स्थित है, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये एक प्रकार का घनी संरचना वाला यौगिक है, ठीक है। आप लोग इसको ध्यान से देख रहे हैं ना, तो इसमें आप लोग देख रहे हैं कि यहाँ पे कोने, ठीक है, पहले यहाँ पे जो ए परमाणु है वो घन के कोनों पर स्थित है, यानी कि कोना में क्या हो गया, ये हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आप ये जो घनी संरचना है इसमें कितने कोने होते हैं, एक कोने इधर हो गए, ठीक है, दो तीन चार पाँच छः और सात आठ, ठीक है। तो आठ कोने आप लोग जान गए इसमें। और जो तो कोने पर क्या स्थित है, ए परमाणु स्थित है, यानी कि यहाँ पे ए परमाणु स्थित है कोनों पर, ठीक है। और इसमें जो घन के कोनों पर ए परमाणु स्थित है और बी परमाणु जो है वो फलक के केंद्रों पे स्थित है, मीन्स कि फलकों पर स्थित है। तो इसमें फलक कितने हैं, एक इधर है, एक इधर, दो, तीन, चार, पाँच और छः। ठीक है, ये घनी संरचना में छह फलक होते हैं और आठ कोने होते हैं। तो जो ए परमाणु है वो कोनों पर स्थित है और जो बी परमाणु है वो किस पे स्थित है, फलक के केंद्रों पे स्थित है, यानी फलकों पर स्थित है। ठीक है, तो आप लोग इसको बिल्कुल आसानी से समझ पा रहे होंगे, I hope. तो यहाँ पे देखिए जो कहा गया कि यौगिक का सूत्र ज्ञात कीजिए, तो ये numerical जो किस तरह हल होगा। तो यहाँ पे देखिए आपको सबसे पहले लिखना है हल। हो जाएगा प्रति इकाई सेल में ए परमाणुओं की संख्या बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखिए प्रति इकाई सेल ए में परमाणुओं की संख्या, यहाँ पे देखिए प्रति इकाई सेल ए में परमाणुओं की संख्या कितनी हो जाएंगे। यहाँ पे एफ सी सी, ठीक है, फलक केंद्रीय घनी जालक में आठ कोने होते हैं, तो आठ कोनों पर आठ अव्ययी कण पाए जाते हैं। ठीक है, जिनकी प्रति एकल कोशिका का जो योगदान होता है वो होता है एक बटा के आठ। ठीक है, कोनों का योगदान कितना होता है, एक बटा के आठ होता है। तो यहाँ पे देखिए जो हमारा ए परमाणु है वो घन के कोनों पर स्थित है, मीन्स कि कोने कितने होते हैं, आठ होते हैं। तो इसकी जो योगदान होता है एक बटा के आठ होता है, इंटू जो ए परमाणु है वो कोनों पर स्थित है, यानी कि यहाँ पे आठ। तो अगर आठ से आठ क्या हो गया, कट गया, बराबर यहाँ पे आ गया एक। ठीक है, तो यहाँ पे ए बराबर क्या हो गया, एक हो गया। ठीक है, यानी कि ए मान लीजिए या एक मान लीजिए। फिर उसके बाद यहाँ पे ए परमाणु के लिए तो हम लोग निकाल लिए, फिर उसके बाद बी परमाणु किस पे स्थित है, फलक पर स्थित है। तो फलक कितने होते हैं, छः होते हैं। तो यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे देखिए प्रति इकाई सेल, यानी कि यही रहेगा, प्रति इकाई सेल बी में परमाणुओं की संख्या। तो इसमें जो परमाणु की संख्या हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, क्योंकि जो बी है, बी परमाणु कहाँ स्थित है, फलक के केंद्र पे स्थित है। ठीक है, तो घन के छह फलकों पर छह अव्ययी कण पाए जाएंगे।
क्योंकि जो ए था वो कोनों पर स्थित था, तो घन के आठ कोनों पर आठ अव्ययी कण पाए गए, और बी परमाणु जो है वो फलक केंद्र पे स्थित है, तो घन के छह फलकों पे छह अव्ययी कण होते हैं। इनका प्रति एकल कोष्टिका का जो योगदान होता है, जिसको आपको याद रखना है, ठीक है, वो क्या है, प्रति एकल कोष्टिका का योगदान। प्रति एकक कोष्टिका का जो योगदान होता है वो कितना होता है, वन बाई टू, ठीक है, इसको आप लोग याद रखिए कि एक बटा के दो होता है। और इसमें जो बी परमाणु है वो कहाँ स्थित है, फलकों पर स्थित है, तो इंटू छः, क्योंकि छः फलक थे, ठीक है, तो दो से ये छः कितने बार में कटा, तीन बार में, तो यहाँ पे छः तीन आ गया, ठीक है, एक बटा के दो इंटू छः, तो यहाँ पे ये कट गया, थ्री आ गया। तो यहाँ पे बी बराबर कितना हो गया, यहाँ पे बी बराबर थ्री आ गया, तीन आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे पूछ रखा है यौगिक का सूत्र ज्ञात कीजिए, ठीक है, तो यहाँ पे यौगिक का जो टोटल सूत्र हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, दोनों ए और बी को ऐड करने पर। तो यौगिक का सूत्र बराबर, तो यहाँ पे देखिए जो निकला है वो ए बराबर एक निकला है, तो या इसे एक लिख सकते हैं या ए लिख सकते हैं, तो यहाँ पे हमने ए लिख दिया, ठीक है। और बी बराबर कितना निकला है, थ्री, तो ये हो जाएगा बी थ्री, यानी कि यौगिक का जो सूत्र है वो कितना आ जाएगा, ए बी थ्री, ठीक है। तो ये हो गया इसका आंसर। फिर उसके बाद देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। फिर उसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहा जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इस क्वेश्चन में लगभग सभी स्टूडेंट को वेरी कंफ्यूजन होता है, तो बिल्कुल ध्यान से समझिएगा। तो यहाँ पे देखिए दिया हुआ है अंठावन दशमलव पाँच ग्राम एन ए सी एल में, ठीक है, अंठावन दशमलव पाँच ग्राम एन ए सी एल को क्या कहते हैं, सोडियम क्लोराइड में इकाई सेलों की संख्या को ज्ञात कीजिए। इस तरह का क्वेश्चन है, तो आप इसको किस तरह हम हल करेंगे, तो यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे हल लिखना है। आपको सबसे पहले एन ए सी एल का जो सूत्र भार है उसको निकालना होगा, ठीक है। तो जो एन ए सी एल का सूत्र भार होगा, तो जो आपको एन ए सी एल का सूत्र भार निकालने आता है, अगर नहीं आता है तो आप लोग इस वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखिए, आपको निकालने आ जाएगा। निकालने से पहले आपको सोडियम, ठीक है, ये क्या है, सोडियम और यहाँ पे क्लोरीन, तो आपको सोडियम और क्लोरीन का परमाणु क्रमांक और परमाणु भार ज्ञात होना चाहिए। होता है अक्सर देखिए जो तत्व होते हैं उसके परमाणु क्रमांक के दोगुना ही उसका क्या होता है, उसका सूत्र भार होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जो Na है, सोडियम है, इसका परमाणु क्रमांक ग्यारह होता है, लेकिन इसका जो, तो यहाँ पे सोडियम का जो अणुभार होता है वो होता है तेईस, और प्लस जो क्लोरीन का होता है वो होता है कितना, पैंतीस दशमलव पाँच। सत्रह होता है इसका परमाणु क्रमांक क्लोरीन का, लेकिन इसके दोगुने में कुछ पॉइंट अधिक में इसका परमाणु भार होता है, तो यहाँ पे पैंतीस दशमलव पाँच होता है। अगर हम इसे ऐड करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, पाँच ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा अंठावन दशमलव पाँच। किस तरह देखिए यहाँ पे कैसे ऐड किया जाता है, तो पैंतीस दशमलव पाँच हो गया, फिर उसके बाद यहाँ पे आपको तेईस को ऐड कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे ये पाँच हो गया, पाँच तीन ये आठ हो गया, यहाँ पे पाँच हो गया, और पॉइंट यहाँ पे एक स्थान पे यहाँ पे हमने लगा दिया, तो यहाँ पे अंठावन दशमलव पाँच हो गया, ठीक है। ये किसका है, एन ए सी एल का सूत्र भार है, ठीक है। एन ए सी एल का सूत्र भार कितना हो गया, अंठावन दशमलव पाँच। तो फिर उसके बाद देखिए यहाँ पे एन ए सी एल के मोलों की संख्या, एन ए सी एल की मोलों की संख्या, एन ए सी एल के मोलों की संख्या बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ पे एन ए सी एल का ग्राम, यानी इसमें आपका जो भी दिया हुआ है न्यूमेरिकल में अंठावन दशमलव पाँच दिया हुआ है, तो हो जाएगा एन ए सी एल के मोलों की संख्या बराबर एन ए सी एल का ग्राम और फिर उसके बाद बटे में एन ए सी एल का सूत्र भार, ठीक है। तो ग्राम कितना दिया हुआ है, अंठावन दशमलव पाँच डिवाइड बाई जो दिया हुआ है एन ए सी एल का सूत्र भार हमने निकाला वो कितना निकाला, अंठावन दशमलव पाँच। तो ये दोनों क्या हो गए, कट गए, क्योंकि ये भी अंठावन दशमलव पाँच ये भी बराबर क्या आ गया, एक आ गया यहाँ पे एक मोल, ठीक है। कितना आ गया, एक मोल आ गया। फिर उसके बाद देखिए एक मोल एन ए सी एल सूत्र इकाई में अवगादों की संख्या, तो एक मोल, तो आप लोग जानते हो एक मोल में अवगादों की संख्या कितना होता है, छः दशमलव जीरो दो दो गुणे दस के पावर तेईस मोल, ठीक है। आप लोग इसको क्या कर लीजिए, लर्न कर लीजिए, ये आपके class 12 chemistry में वेरी इंपॉर्टेंट है, आपको इसको ज़रूर याद करना होगा, ठीक है। ये आपके फिजिक्स में भी बहुत ही नेसेसरी है। तो यहाँ पे एक मोल एन ए सी एल या एक मोल में अवगादों की संख्या वो है छः दशमलव जीरो दो दो गुणे दस के पावर तेईस मोल, ठीक है। फिर देखिए एन ए सी एल की एक इकाई मात्रक सेल में जो एन ए सी एल का सूत्र इकाइयों की संख्या होता है वो कितना होता है, तो यहाँ पे ठीक है, यहाँ पे क्या हो गया, NaCl के एक इकाई मात्रक सेल में NaCl सूत्र इकाइयों की जो संख्या होता है वो चार होता है, यानी कि किसमें, एफ सी सी में, एफ सी सी में
Face centred unit cell FCC का फुल नेम होता है।
जो इकाइयों की संख्या होता है वो चार होता है। आपको इसको बिल्कुल अच्छी तरीके से याद कर लेना है कि एफसीसी में इकाइयों की संख्या कितना होता है, चार होता है। अगर आपके फॉर्मूले में एफसीसी का मान नहीं दिया हुआ है तो आप लोग इसे याद कर लीजिए कि ये चार होता है, चार आप रख कर आप numerical को सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको जानना ये भी बहुत ही ज़रूरी है कि ये चार किस तरह होता है। NaCl है, ठीक है, क्लोरीन है, ये घनी संरचना में आठ कोनों पर स्थित होता है और छह फलकों पर स्थित होता है। ठीक है, तो आपको यहाँ पे बताने की जरूरत नहीं कि एक बटे आठ कहाँ से आया, क्योंकि हमने फर्स्ट numerical में आपको बताया। तो ये आठ इससे कट गया, ठीक है, तो बराबर ये कितना आ गया, सी एल पे माइनस आ गया, क्योंकि यहाँ पे सी एल है। ठीक है, सी एल पे कितने चार्ज होते हैं, माइनस के नेगेटिव चार्ज होते हैं। फिर उसके बाद यहाँ पे देखिए हमने ये कोनों के लिए निकाला, क्योंकि क्लोरीन क्या होता है, घनी संरचना के कोनों पर स्थित है। फिर उसके बाद हम फलकों पर निकालेंगे तो फलक कितने होते हैं, छः होते हैं। तो छः C L minus into one by two, one by two आपको पूछने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमने फर्स्ट क्वेश्चन में बताया कि वन बाई टू और वन बाई एट कैसे आया। ठीक है, तो यहाँ पे बराबर यहाँ पे तीन बार में कटा है तो ये कितना आ गया यहाँ पे थ्री सी एल माइनस। ठीक है, तो यहाँ पे यहाँ पे सी एल माइनस और यहाँ पे थ्री सी एल माइनस दोनों को ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा यौगिक का सूत्रभार, C L minus plus three C L minus बराबर कितना आ गया, चार आ गया। ठीक है, बराबर चार। तो वही हमारा एफ सी सी में जो इकाइयों की संख्या होता है वो कितना होता है, चार होता है। आप लोग इसे लर्न कर लीजिए। फिर उसके बाद तो यहाँ पे इकाई सेलों की संख्या बराबर जो फार्मूला हो जाएगा वो क्या होगा, तो यहाँ पे देखिए इकाई सेलों की संख्या बराबर हो जाएगा अंठावन दशमलव पाँच ग्राम एन ए सी एल में कुल सूत्र इकाइयों की संख्या बटे एक इकाई सेल में एन ए सी एल सूत्र इकाइयों की संख्या। ठीक है, तो यहाँ पे ठीक है, इस तरह अंठावन दशमलव पाँच ग्राम एन ए सी एल की कुल इकाइयों की सूत्र इकाइयों की संख्या बटे में एक एन ए सी एल इकाइयों की संख्या। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए अंठावन दशमलव पाँच ग्राम एन ए सी एल की कुल सूत्र इकाइयों की जो संख्या है वो कितना था, यहाँ पे हमने निकाला एक मोल NaCl सूत्र इकाइयों में अवगार्दों की जो संख्या है वो छः दशमलव जीरो दो दो इंटू टेन के पावर तेईस मोल है, ठीक है। तो इस तरह यहाँ पे अंठावन ग्राम NaCl कुल इकाइयों की संख्या कितना था, छः दशमलव जीरो दो दो गुणे दस के पावर तेईस मोल, ठीक है। डिवाइड में एक NaCl की संख्या, तो एक NaCl की संख्या हमने बताया NaCl के एक इकाई NaCl सूत्र इकाइयों की जो संख्या FCC का है वो कितना है, चार है। तो यहाँ पे डिवाइड बाई फोर, ठीक है। अब छः दशमलव जीरो दो दो में क्या करेंगे, चार का भाग देंगे। तो आप जान रहे हैं कि चार का छः में कितने बार जाएगा, पहले एक अंक में भेजिए तो एक ही बार में जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इस तरह आपका जो आंसर आएगा वो एक दशमलव पाँच जीरो पाँच इंटू टेन के पावर तेईस इकाई सेल। ये क्या हो गया आंसर।
तो आज के इस video में इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा, वीडियो पसंद आए तो एक बड़ा सा लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दे। Thank you, all the very best, bye bye.